हेलो नीट एस्पिरेंट्स, कैसे हो आप लोग? ठीक ठाक? तो बिल्कुल जो है नीट यूजी का ऑल इंडिया काउंसलिंग का राउंड वन के लिए रजिस्ट्रेशन जो है कल से मतलब नाइनटीन ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम बात करने वाले हैं कि उन स्टूडेंट्स के बारे में जिनका स्कोर लो है, क्या उनको राउंड वन के लिए काउंसलिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अगर करते हो तो क्या फ़ायदा है, अगर नहीं करते हो तो क्या नुकसान है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अपना जो ये मेन डिस्कशन है आज उसी पे बेस्ड है। और साथ साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है स्टार्टिंग में काउंसलिंग नहीं करते हैं, जो एक दो दिन बीतने के बाद आइडिया लेने के बाद कि काउंसलिंग एक्चुअली क्या क्या चल रहा है, क्या क्या लग रहा है, फ्रेंड्स में, अदर सोशल मीडिया पे डिस्कस करके फिर वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये भी एक सही चीज़ है। लेकिन जो बात करने वाले हैं हम लोग कि जो जिनका स्कोर लो है उन स्टूडेंट्स को राउंड वन का काउंसलिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप सभी नीट के स्टूडेंट्स और एस्पिरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे आते हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो और आप लोग का जो क्वेश्चन है वो भी हमारे साथ डिस्कस करो, ठीक है। तो अब बात करते हैं, देखिए अगर आपका स्कोर लो है, अगर आप राउंड वन में काउंसलिंग नहीं भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको राउंड टू मॉपअप राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन का मौका मिलता है, लेकिन मॉपअप राउंड तक आपको स्टेट राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन को लेकर के कोई भी मौका नहीं मिलेगा। तो आपके पास मौका है मॉपअप राउंड तक कि आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। लेकिन अगर मेरा बात मानो तो आप कितना भी स्कोर अगर आपका लो है, आप चाहते हो कि शुरुआती स्टेज में नहीं पार्टिसिपेट करना तो स्किप कर सकते हो। लेकिन अगर मेरी बात मानते हो, मैं बोलूँगा आपको कि काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करो। आपको भले कॉलेज अलॉट नहीं होगा, नहीं मिलने का चांसेस कम है, लेकिन आपको एक एक्सपीरियंस होगा काउंसलिंग में क्या-क्या चीज़ें होती है, कैसे कैसे जो है कॉलेज अलॉट होता है, कैसे उसको ये करना पड़ता है, मतलब वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ता है, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको आइडिया लगेगा। तो एक एक्सपीरियंस के लिए आप राउंड वन में रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। अग-, अगर चाहते हो स्किप भी करना तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन ध्यान रखना कि आपको fresh registration mop up round तक ही मौका मिलेगा करने का, ठीक है। और साथ साथ अब ये भी ध्यान देना कि आपका जो है इसी बीच में स्टेट्स का जो रजिस्ट्रेशन भी राउंड वन का स्टार्ट हो जाएगा, हो चुका होगा, जहां पे अभी तक नहीं हुआ है, तो ये भी ध्यान रखना, ठीक है। ऐसा नहीं कि ऑल इंडिया काउंसलिंग के चक्कर में स्टेट काउंसलिंग का जो टाइमिंग को लेकर के कंफ्यूज हो जाना। तो आप बिल्कुल मेंटली, अ, सही तरीके से तैयार हो करके अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी हो करके काउंसलिंग में आप तैयार हो जाए काउंसलिंग के लिए। और आपका जो भी डाउट्स है हमारे साथ डिस्कस करें, और जो भी आपका आई थिंक जो मेजर डाउट था स्टूडेंट्स का उसको हम लोग अभी एड्रेस कर चुके हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट्स था कि सर राउंड वन में काउंसलिंग करें या ना करें क्योंकि मेरा स्कोर लो है। तो आई थिंक आपका डाउट्स क्लियर हो चुका होगा। और रिक्वेस्ट करेंगे आपसे कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो अगर आपको नीट से रिलेटेड किसी भी तरह का अपडेट चाहिए, ठीक है। फिर मिलते हैं आप लोग से, तब तक के लिए बाय। और आप अपना डाउट्स जरूर पूछना।